राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको कार्तिक शुक्ल की आंवला नवमी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। आज मैं आपको कार्तिक नवमी के व्रत और कुष्मांड दान के महात्म्य को सुनाऊंगी। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। अगर आप आंवला नवमी का व्रत करते हैं तो आपको इस कथा को जरूर सुनना चाहिए। इससे व्रत के साथ में कथा सुनने का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम कार्तिक शुक्ल पक्ष की आंवला नवमी की व्रत कथा सुनते हैं। एक बार यमुना तट की तराई पर एक बहुत बड़ा गांव था। उसमें राम शर्मा नाम का एक ब्राह्मण रहता था। वह ब्राह्मण बड़ा ही धार्मिक प्रवृत्ति का था। सभी प्रकार के व्रत, उपवास और दान पुण्य किया करता था। वह ब्राह्मण सच्चे चरित्र वाला था और मेहनत से धन कमाता था और अपने कमाए हुए धन का कुछ भाग गरीबों में दान करता था और पुण्य काम में लगाता था। उस ब्राह्मण के दो पुत्र थे। एक पुत्र का नाम कृष्ण और दूसरे का धनंजय था। ब्राह्मण अपने दोनों पुत्रों का लालन पालन कर रहा था। ब्राह्मण अपने दोनों पुत्रों को सत्य का पाठ सिखाता था। ब्राह्मण अपने दोनों पुत्रों को सच्चाई का मार्ग दिखाता था और हमेशा उनके लालन पालन में सत्य का मार्ग अपनाता था और दोनों पुत्रों को कहता था कि हमेशा हमेशा सत्य का मार्ग अपनाना। इस तरह समय बीतने लगा। एक समय ऐसा आया कि जब वह बुजुर्ग हो गया और बीमार हो गया, तब ब्राह्मण राम शर्मा ने अपने गृहस्थी का सारा भार अपने पुत्रों को सौंपा और स्वयं वन में तपस्या करने के लिए चला गया। वन में जाकर उस ब्राह्मण ने कठोर तप किया। उसने अन्न जल सब त्याग दिया। उस ब्राह्मण के ऊपर सर्दी गर्मी बरसात का कोई असर नहीं होता था। तब एक दिन जब उसका शरीर बिल्कुल जीर्ण शीर्ण हो गया तो भगवान कृष्णचंद्र जी को मन में बसाकर वह विष्णु लोक को चला गया। जब ब्राह्मण के पुत्र कृष्ण और धनंजय को पता चला कि उनके पिताजी का देवलोक गमन हो गया है तो उन्होंने अपने पिता का पूरे विधि विधान के साथ अंतिम संस्कार किया। जब परिवार में कोई बड़ा नहीं रहा तो कृष्ण और धनंजय दोनों ही बुरी संगति में पड़ गए। चोरी चकारी करना, वेश्यागामी होना, शराब पीना, मांस मदिरा का सेवन करना शुरू कर दिया। जब परिवार का कोई हितैषी उन्हें समझाता तो वह उनके साथ लड़ाई झगड़ा करता। क्षणिक सुख के लिए उन्होंने अपने घर का सारा धन नष्ट कर दिया। वे दोनों अपने आप को बहुत बड़ा पहलवान समझते थे।
इस कारण वे हमेशा वेश्याओं के सौंदर्य को निहारते रहते थे और वेश्याओं के साथ ही रात्रि बिताते थे। एक समय ऐसा आया जब उनका सारा धन खत्म हो गया, तब परिवार के लोगों ने उन्हें घर से निकाल दिया। बिना धन के, बिना घर के उन दोनों ने वन में जाकर शरण ले ली। बिना धन के और बिना घर के उन्होंने चोरी करना शुरू कर दिया। एक रोज जब वो रात्रि को चोरी कर रहे थे तो पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और राजा के पास ले गए। तब राजा ने उन्हें राज्य से निष्कासित कर दिया। वे दोनों भाई वन में जाकर रहने लगे। खाने पीने के लिए उनके पास कुछ नहीं था, धन भी नहीं था। तब वे जंगल के पशु पक्षियों को मारकर मांस खाने लगे। तब वे एक जंगल से दूसरे जंगल में भटकने लगे। तब एक दिन एक सिंह ने उन दोनों को मार दिया। तब यमदूत उन दोनों को मुगदरों से मारते हुए यमराज के पास ले गए और बोले कि हे स्वामी, आप इनको देखकर बताइए कि इन्हें क्या दंड दिया जाए। यमदूतों की बात सुनकर यमराज ने चित्रगुप्त जी से कहा कि आप इन दोनों का लेखा जोखा पढ़कर सुनाइए। तब चित्रगुप्त जी ने उन दोनों भाइयों का लेखा जोखा पढ़ा और यमराज को सुनाया कि हे धर्मराज जी, इनमें से एक को स्वर्ग का वास मिलेगा और एक नरक का भागी होगा। दोनों भाइयों में से कौन स्वर्ग का वासी होगा और कौन नरक के दुख भोगेगा? तब चित्रगुप्त जी ने कहा कि धनंजय को स्वर्ग का लोक दीजिए और दूसरे इसके भाई कृष्ण शर्मा को नरक में डाल दीजिए। तब धर्मराज जी ने चित्रगुप्त जी की बात सुनने के बाद अपने दूतों को कहा कि हे दूतों, इस कृष्ण शर्मा को नरक में ढकेल दो और इसके भाई धनंजय को स्वर्ग के सुख भोगने के लिए स्वर्ग में पहुंचा दो। तब दूत कृष्ण शर्मा को नरक में ढकेलते हुए बोला कि जा, अपने कर्मों का फल भोग, और उसके भाई धनंजय को स्वर्ग में ले जाने लगा। स्वर्ग के रास्ते में जाते हुए धनंजय को बड़ा ही आश्चर्य हो रहा था। तब धनंजय स्वर्ग के रास्ते में जा रहा था, तब उसने यमदूत से पूछा कि हे महामुनि, हम दोनों एक ही माता के गर्भ से पैदा हुए, हम दोनों सहोदर भाई हैं। हमने पूरे जन्म एक जैसे पाप करे, पुण्य का तो हमने कोई काम भी नहीं करा और हम दोनों का अंत भी एक जैसा ही हुआ। फिर मेरे भाई को नरक और मुझे स्वर्ग क्यों मिल रहा है? फिर हम दोनों में से एक को स्वर्ग और दूसरे को नरक की यातनाएं क्यों भोगनी पड़ रही है? मुझे इसके लिए बड़ा आश्चर्य हो रहा है। तब यमदूत ने कहा कि हे धनंजय, बहन, भाई, माता, पिता, चाचा, सभी केवल जन्म के साथी होते हैं, कर्म के नहीं, क्योंकि कर्मों का फल सबका अलग अलग होता है। जो जैसा कर्म करता है, उसे वैसा ही फल भोगना ही पड़ता है। जिस तरह की सूर्य की कन्या राशि पर जाने पर अपने आप छूतों और कुत्तियों का समागम हो जाया करता है, उसी प्रकार पुत्र माता पिता आदि का समागम हो जाता है। इसलिए तुम किसी बात की चिंता मत करो और स्वर्ग के सुख भोगो। तुम बड़े पुण्य आत्मा हो, तभी पुण्य आत्माओं के लोक में जा रहे हो। तुम्हें मेरा नमस्कार है। धनंजय ने कहा कि हे दूत, आखिर तुम मुझे किस पवित्र कार्य का फल दे रहे हो और मैंने ऐसे मैंने अपने जीवन में ऐसा कौन सा पुण्य कार्य किया जिससे कि मुझे स्वर्ग धाम मिला है, क्योंकि मेरे समान पापी दुनिया में कोई दूसरा नहीं होगा। धनंजय की बात सुनकर यमदूत बोला कि आपने अपने अध्यापक के साथ एक दिन उनके कपड़े, कुशा और समिधाएं लेकर यमुना तट पर गए थे। अपने आचार्य की आज्ञा से तुमने कार्तिक मास में तीन बार कार्तिक स्नान किया और नियमों का पालन किया था। उसी से यह महाफल प्राप्त हुआ है। एक बार स्नान करने से जन्म मरण के चक्र से तुम छूट गए और दूसरी बार स्नान करने से तुम्हें अक्षय स्वर्ग की प्राप्ति हुई है और उधर तुम्हारा भाई यम के कठिन दुख भोगेगा। इस पर यमदूत की बात सुनकर धनंजय बोला कि हे देवदूत, केवल सात कदम साथ चलने से ही मित्रता हो जाती है। इस नाते मैं तुम्हारा मित्र हो गया हूँ। मित्र होने के नाते मैं तुमसे पूछता हूँ कि मेरा भाई नरक के दुख से किस तरह छूट सकता है। तुम मुझे कोई उपाय बताओ। मैं अपने भाई के साथ ही स्वर्ग में जाना चाहता हूँ, क्योंकि भाई के समान बांधव, भाई के समान कोई मित्र नहीं होता, भ्राता के समान कोई रक्षक नहीं होता। यह साधारण भ्राता की बात है। फिर जो एक माँ की कोख से उत्पन्न हुआ है उसके विषय में तो कहना ही क्या। मैं अपने भाई के बिना स्वर्ग में नहीं जाना चाहता। मुझे वहां उसके बिना आनंद नहीं आएगा। जिस तरह मेरा भाई मुझे मिल सके उसके लिए मुझे कोई उपाय बताओ। इस तरह उसकी बात सुनकर देवदूत कहने लगा कि हे धनंजय, तुमने कार्तिक शुक्ल नवमी को वस्त्र रत्न युक्त कुष्मांड दान दिया था। वह पुण्य स्वर्ग वालों को भी दुर्लभ है। अक्षय पुण्य तुम यदि अपने भाई को दे दो तो वह नरक की यातनाओं से छूट सकता है। देवदूत की बात सुनकर धनंजय ने बड़े आदर के साथ अपने पूर्व जन्म का वह महापुण्य अपने भाई कृष्ण शर्मा को दे दिया। उस पुण्य के प्रभाव से कृष्ण शर्मा भी नरक से निकलकर अपने भाई के साथ विष्णुलोक में जाकर रहने लगा और स्वर्ग के सुखों को भोगने लगा। यमदूतों से छुटकारा पाकर आज भी ब्राह्मणों में श्रेष्ठ दोनों भाई पुण्यशील और सुशील नाम से स्वर्गलोक में विराजमान हैं।
इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास में आंवला नवमी की व्रत कथा और कुष्मांड दान के महात्म्य को सुनाया। आशा करती हूँ आपको ये जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे के महात्म्य के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।